आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ अब स्वाइस हैं A, B, C, D, E इन में से हमें चेक करना है कि कौन सा Answer Figure होगा, ओके सो बहुत सिंपल सी बात है कि हम यहाँ पर क्या है Relation देखेंगे उसी वेस पर हम पता कर लेंगे क्या क्या हमारा Answer आ सकता है, तो अब हम देख रहे हैं कि First Figure में है First Figure क्या Arrow इस Direction में है और Second Figure में Arrow अब एक दूसरे की तरफ हो गए ठीक है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि क्या हो रहा है जो Arrow है, देखो वो इस Direction में थे अब वो Direction अपोजिट कर लिए ओके, सो यह जो है एक मतलब की Combination चलना है Combination चलना है उसमें कहा है कि Arrow है Arrow Different Direction में Change हो जा रहे So हमारे पास यहाँ पर जो Figure है मैं यह वाली Figure उता रहा हूँ जिससे हमें Relation लिखना है यह है, then G, R, then Star Then Arrow इस तरह से दिया है And यह Arrow इस तरह से दिया है So अब हमारे पास यहाँ पर जो Arrow है यह दो समझ आगया है कि Arrow इस तरीके से नावके कहा होंगे Arrow Central की तरफ होंगे Arrow Opposite Direction में हो जाएंगे Arrow जो है, वो Opposite Direction में हो जाएंगे Arrow Direction Change कर लेंगे अब इसके बाद में हमारे पास और कहके दे रखा है अब हमारे पास यहाँ पर G है और R है जी आ रहे है तो हम देखते हैं यह किस तरीके से Representation चलना है यहाँ पर क्या हुआ है देखो यह इधर आ गया है और यह इधर आ गया है ठीक है यह जब इधर आ गया है तो यह जगए क्या बॉइट हो गई और जो यह जगए बॉइट हो गई यहाँ पर कुछ New Sign आ जाएगा अगें देखो यहाँ पर क्या हो रहा है अब हम इस वाले में देखते हैं यह क्या है यह यहाँ पर यह इधर आ जा रहा है यह इधर आ जा रहा है तभी तो यहाँ पर Star बीच में आ गया देखो यहाँ पर क्या है और इस्टार है तो यहाँ आ जाना है ठीक है एंट जी यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर यहाँ पर वाइट है जिसमें क्या आना है new sign आना है new sign ठीक है पता नहीं वो क्या होगा option में देखते हैं तो option देखेंगे हम तो G और R के साथ में arrow invite में है ओके यह and इसके साथ में यहाँ पे कोई और new है तो हमारा यह option correct हो जाएगा देन हम देखते हैं यहाँ पे G और R है और arrow जो है देखो arrow की direction बतले हुए ठीक है यह है तो यह हमारा option गलत हो जाएगा ठीक है एंड इसके साथ में फिर हमारे पास यहाँ पे यह दिये दिये हुआ है यहाँ पे यू है unknown बीच में आ गया तो यह भी गलत हो गया यहाँ पे G, R भी है यू भी है बट यह भी हमारा option नहीं हुआ क्योंकि arrow पूल टारिक्शन में नहीं है जो हमारे लिए दिये थे उनसे ठीक है उसके बाद में G, R है और U है और arrow जो हो एक ही direction में चले गया है जो direction दिया था उसी से ठीक है तो यह भी हमारा गलत हो गया तो ह यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स आट 4444 सुपर